सुप्रभात। आज हम Hindi Vyakaran से पाठ 5 पढ़ेंगे, जिसका नाम है उपसर्ग। बच्चों, पाठ को शुरू करने से पहले पिछले पाठ की पुनरावृत्ति कर लेनी चाहिए, जिससे आने वाले पाठ को समझने में आसानी हो। हमने पिछले पाठ में पढ़ा था शब्द विचार के बारे में। आइए जानते हैं कि शब्द विचार क्या है। दो या दो से अधिक वर्णों से बने ऐसे समूह को शब्द कहते हैं जिसका कोई ना कोई अर्थ अवश्य हो। इसको दूसरे शब्द में भी कह सकते हैं कि ध्वनियों के मेल से बने सार्थक वर्ण समुदाय को शब्द कहते हैं। इसे हम इस प्रकार भी समझ सकते हैं कि वर्णों या ध्वनियों के मेल को शब्द कहते हैं, जैसे संतरा, कबूतर इत्यादि। शब्द के चार भेद हैं। पहला है उत्पत्ति के आधार पर, दूसरा रचना के आधार पर, तीसरा प्रयोग के आधार पर और चौथा अर्थ के आधार पर। आइए बच्चों, पाठ का वाचन करते हैं। हमारे पाठ का नाम है उपसर्ग। आइए जानें उपसर्ग किसे कहते हैं। तो शब्दों के वे अर्थवान लघुत्तम अंश जो शब्दों के शुरू में लगकर नए नए शब्दों की रचना करते हैं, उपसर्ग कहलाते हैं। उपसर्ग को हम इस प्रकार भी कह सकते हैं कि उपसर्ग उस शब्दांश या अव्यय को कहते हैं जो किसी शब्द के पहले आकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करते हैं। तात्पर्य यह है कि शब्दांश किसी शब्द के पूर्व अर्थात पहले जुड़ते हैं, उन्हें ही उपसर्ग कहते हैं। उपसर्ग दो शब्दों के योग से बने हैं। पहला है उप और दूसरा है सर्ग, जिसमें उप शब्द का अर्थ है समीप या पास, ठीक है, और सर्ग का अर्थ होता है सृष्टि करना। इस तरह उपसर्ग का अर्थ है पास में बैठकर दूसरा नया अर्थ वाला शब्द बनाना या नया अर्थ देना। जैसे यत्न के पहले प्र उपसर्ग लगा दिया जाए तो क्या बनेगा? प्रयत्न। ये एक नया शब्द हो जाएगा जिसका अर्थ होता है प्रयास करना। बच्चों, इसे और स्पष्ट तरीके से कहा जा सकता है कि उपसर्ग का स्वतंत्र अस्तित्व न होते हुए भी वे अन्य शब्दों के साथ मिलकर एक विशेष अर्थ का बोध कराते हैं। जैसे अन्न शब्द के अन्न उपसर्ग अगर बन शब्द के साथ जुड़ता है तो क्या बन जाता है? अनबन, जिसका अर्थ होता है मन मुटाव। वहीं कुछ उपसर्गों के योग से शब्दों के मूल अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं होता, बल्कि तेजी आती है। जैसे परिधन भ्रमण। परि क्या है आपका? उपसर्ग है और भ्रमण एक शब्द है, जहाँ इसे मिलने पे क्या बन जा रहा है? परिभ्रमण।
कभी-कभी उपसर्ग के प्रयोग से शब्द का बिल्कुल उल्टा अर्थ भी निकलता है, जैसे अधन शांति अशांति। किसी एक ही शब्द के पहले अलग-अलग उपसर्ग लग, लगने से उस शब्द अलग-अलग अर्थ प्राप्त होते हैं। जैसे हार शब्द से प्र अगर उपसर्ग लगाएंगे तो प्रहार हो जाता है, जिसका अर्थ होता है आक्रमण करना। इसी तरह संहार बन जाता है, हार शब्द है आपका, संग आपका उपसर्ग लगा, जिसका अर्थ होता है नाश या खत्म करना। इसी तरह से आहार, आहार में आ उपसर्ग लगा है, इसका अर्थ हो गया भोजन। विहार, विहार मतलब भ्रमण आदि। इस प्रकार आप कह सकते हैं कि अलग-अलग उपसर्ग शब्दों को लगाने से, अगर अलग-अलग उपसर्ग उपसर्ग अगर हम लगा रहे हैं किसी शब्द के साथ, तो उसके साथ-साथ अर्थ भी परिवर्तित हो जा रहा है। इस प्रकार उपसर्ग के प्रयोग से शब्दों की तीन स्थितियां होती हैं। पहला, शब्द के अर्थ में एक नई विशेषता आ जाती है। दूसरा, शब्द के अर्थ में प्रतिकूलता उत्पन्न होती है। और तीसरा, शब्द के अर्थ में कोई विशेष अंतर नहीं होता है। बच्चों, अब हम पढ़ेंगे उपसर्ग के भेद के बारे में। तो हिंदी में जो उपसर्ग मिलते हैं वे हिंदी के साथ-साथ संस्कृत और उर्दू भाषा में भी हैं। इस तरह भाषा के भेद के आधार पर उपसर्ग के तीन भेद माने जाते हैं, यानी तीन प्रकार माने जाते हैं। पहला हिंदी उपसर्ग, दूसरा संस्कृत उपसर्ग और तीसरा उर्दू उपसर्ग। हिंदी उपसर्ग और उससे बनने वाले शब्द। नीचे हिंदी के उपसर्ग और उसके अर्थ के साथ उपसर्ग से बनने वाले प्रमुख शब्दों को दिया जा रहा है। पहला है अ। अ का अर्थ अभाव, नहीं या निषेध के अर्थ में लिया जाता है। आइए जानते हैं अ से कौन-कौन से शब्द बन रहे हैं। तो अपच, अबोध, अजान, अछूता, अथाह, अटल, अलग, अकाज, अचेत, अपढ़, आगाह आदि। दूसरा है अन। अन का अर्थ होता है नहीं, बिना या निषेध। अन से कौन कौन से शब्द बन रहे हैं? अनपढ़, अनबन, अनमोल, अनमेल, अनहित, अलग, अनजान, अनसुना, अनकहा, अनदेखा, अनगिनत, अनगढ़, अनहोनी, अनबुझ आदि। तीसरा शब्द है अध। अध का अर्थ आधा, आधे, अपूर्ण से लिया जाता है। इससे कौन कौन से शब्द बनते हैं, आइए देखें। अधखिला, अधजला, अधसेरा, अध पका, अध कचरा, अधनंगा, अधकच्चा, अधमरा आदि। चौथा शब्द है ऊ।
ऊ से ऊँचा, उजड़ना, उचकना, उतावला, उखाड़ना, उतारना, उछलना, उद्दंड आदि। तीसरा है उन। उन का अर्थ होता है एक कम। उन्नीस, उनतीस, उनचास, उनतालीस, उनसठ, उनहत्तर आदि। छठवां है ओ ओ या अव, जिसका अर्थ होता है बुरा या हीन। ओगुण, ओढर, ओतार, ओसना, ओसान, ओघट, अवसर, ओधड़ आदि। सातवां है क। क का अर्थ होता है बुरा या हीन। कपूत, कचोट, कमज़ोर आदि। हमारा आठवां उपसर्ग है कु। कु का अर्थ होता है बुरा। कुठोर, कुचाल, कुकर्म, कुपात्र, कुमति, कुढंग, कुगढ़ा या कुचैला, कुचक्र आदि। नौवां उपसर्ग है चौ। चौ का अर्थ होता है चार। चौराहा, चौमास, चौकोर, चौमुखा, चौरंगी, चौपाया, चौखट, चौतरफा आदि। हमारा दसवां उपसर्ग है ती। ती का अर्थ होता है तीन। तिकोना, तिराहा, तिरंगा, तिगुड़ा, तिगुना, तिमाही, तिपाई आदि। हमारा ग्यारहवां उपसर्ग है दू। दू का अर्थ होता है दो। दुरंगा, दुधारू, दुभाषिया, दुनाली, दुगुना, दुमोहा, दुरंगा या दुलत्ती। अब हम पढ़ेंगे संस्कृत उपसर्ग और उनसे बनने वाले शब्द। नीचे संस्कृत के उपसर्ग और उनके अर्थ के साथ उन उपसर्गों से बनने वाले प्रमुख शब्द भी दिए जा रहे हैं। पहला है अति। पहले उपसर्ग है अति, जिसका अर्थ होता है अधिक, बहुत, ऊपर, उस पार या परे। इससे बने हुए शब्द हैं अतिकाल, अत्याचार, अत्यधिक, अतिरिक्त, अतिमानव, अतिव्याप्ति, अतिशय, अत्यंत, अत्युक्ति, अत्यावश्यक, अतिप्रिय, अतिरंजित, अतिचार, अति आक्रमण आदि। दूसरा शब्द, दूसरा उपसर्ग शब्द है अधि। अधि का अर्थ होता है ऊपर, श्रेष्ठ या सामीप्य। इससे बने हुए शब्द हैं अध्यापक, अधिक, अधिक्षेत्र, अध्यापन, अध्यात्म, अध्यारोप, अधिकृत, अधिकरण, अधिकारी, अधिकार, अधिभार, अधिराज, आध्यात्म आदि।
हमारा तीसरा उपसर्ग है अनु। अनु का अर्थ है सदृश, समानता, क्रम या पश्चात पीछे, जिससे बने हुए शब्द हैं अनुकृति, अनुभव, अनुसार, अनुशासन, अनुगामी, अनुगमन, अनुकूल, अनुश्रुति, अनुज, अनुताप, अनुपात, अनुवाद, अनुनय, अनुचर, अनुपूर्ति आदि। इसी प्रकार हमारा चौथा उपसर्ग शब्द है अप, जिसका अर्थ है लघुता, अभाव, हीनता या विरुद्ध। इससे बने हुए शब्द हैं अपकार, अपमान, अपशब्द, अपशकुन, अपराध, अपहरण, अपकीर्ति, अपव्यय, अपभ्रंश, अपवाद, अपकर्ष आदि। हमारा पांचवा उपसर्ग है अभि, जिसका अर्थ है सामने, ओर, पास, सामीप्य, आधिक्य, इच्छा, प्रकट करना, जिसका, जिससे बने हुए शब्द हैं अभिमुख, अभियान, अभिशाप, अभिप्राय, अभियोग, अभिसार, अभिमान, अभिभूत, अभिनय, अभिनव, अभ्युदय, अभिज्ञान, अभ्यागत, अभिभाषण इत्यादि। हमारा छठवां शब्द, अव्यय शब्द है अव, जिसका अर्थ है हीनता, नीचे, अनादर, पतन। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। अवगुण, अवकल, अवगत, अवलोकन, अवनीति, अवमूल्य, मूल्यन, अवस्था, अवसाद। फिर क्या है? अवज्ञा, अवचेतन, अवरोहण, अवधि, अवरोहण, अवतार, अवमान इत्यादि। सातवां उपसर्ग है आ, जिसका अर्थ होता है ओर, तक, सीमा, समेत, कमी, विपरीत, उल्टा। आइए इससे बने शब्दों को देखते हैं। आयत, आकाश, आदान, आजीवन, आगमन, आरंभ, आचरण, आमुख, आजन, आकर्षण, आमरण इत्यादि। आठवां उपसर्ग है उत या उद, जिसका अर्थ होता है उत्कर्ष, ऊपर या श्रेष्ठ। आइए इससे बने शब्दों को देखते हैं। उद्देश्य, उन्नति, उदय, उत्साह, उत्तम, उद्योग, उत्खनन, उत्सर्ग, उत्कष्ट, उत्कंठा, उत्कर्ष, उत्पन्न, उभय, उद्भय, उन्नति, उद्देश्य, उद्गम, उद्धार, उद्गम।
नौवां उपसर्ग शब्द है उप, जिसका अर्थ होता है निकटता, पास, सदृश्य, गौण, सहायक, हीनता। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। उपसीमित, उपसर्ग, उपकार, उपकूल, उपमा, उपनिवेश, उपदेश, उपमंत्री, उपस्थित, उपवन, उपनाम, उपासना, उपभेद, उपक्रम, उपद्रव, उपग्रह, उपचार, उपद्वीप, उपयोग, उपेक्षा आदि। दसवां उपसर्ग है दू, जिसका अर्थ होता है बुरा या हीन। आइए इससे बने शब्दों को देखते हैं। तो दुकाल, दुबला, दोबारा आदि। उर्दू के उपसर्ग और उससे बनने वाले शब्द। हिंदी में कई सारे उर्दू के उपसर्गों का प्रयोग होता है जो अरबी फारसी से आए हैं। नीचे उर्दू के उपसर्ग और उसके अर्थ के साथ इन उपसर्गों से बनने वाले प्रमुख शब्द दिए जा रहे हैं। आइए देखते हैं। पहला है अल। अल का अर्थ होता है निश्चित। आइए इनसे बने हुए शब्दों को देखते हैं। अलविदा, अलमस्त, अलबत्ता, अलबेला, अलगरज आदि। दूसरा उपसर्ग है एन, जिसका अर्थ होता है ठीक या पूरा। एन वक्त, एन आदमी, एन हिकमत आदि। तीसरा उपसर्ग है कम, जिसका अर्थ होता है थोड़ा या हीन। कमज़ोर, कमशीन, कम उम्र, कम ख्याल, कमज़ोर, कम समझ, कम दिमाग, कम अकल आदि। चौथा है उपसर्ग खुश, जिसका अर्थ होता है श्रेष्ठता के अर्थ में। खुशनुमा, खुशगवार, खुशमिजाज, खुशकिस्मत, खुशखबरी, खुशबू, खुशदिल, खुशहाल आदि। पांचवा उपसर्ग है गैर, जिसका अर्थ होता है भिन्न, निषेध, विरुद्ध। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। गैर मुल्क, गैर कानूनी, गैर ज़रूरी, गैर हाजिर, गैर वाजिब, गैर सरकारी आदि। छठवां है उपसर्ग दर। दर का अर्थ है में। दरबार, दरअसल, दरकार, दरकिनार, दरवेश, दरमियान, दर हकीकत, दरख्वास्त आदि। अगला उपसर्ग है ना, जिसका अर्थ होता है अभाव या बिना। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। नापाक, ना उम्मीद, नामुराद, ना समझ, नाकाम, नाराज, नालायक, नाखुश, नामुमकिन, नाचीज़, नादान, नापसंद, नाबालिग, नाइंसाफ़ी आदि। अगला है नेक। नेक का अर्थ होता है अच्छा। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। नेक दिल, नेकी, नेक चलन, ने नेकलेस आदि। अगला है फिल या फ़ी, जिसका अर्थ होता है में या प्रति। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। फ़िलहाल, फ़ी फैशन, फ़ी आदमी, फ़ी मैदान इत्यादि। अगला उपसर्ग है ब, जिसका अर्थ होता है और या अनुसार। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। बकौल, बनाम, बमुश्किल, बदौलत, बदस्तूर, बगैर, बखूबी इत्यादि। ग्यारहवां उपसर्ग है बद, जिसका अर्थ होता है बुरा या खराब। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। बदौलत, बदजात, बदचलन, बदसूरत, बदनाम, बदतमीज़, बददिमाग, बदहवास, बदबू, बदहज़मी, बदमाश, बदनसीब, बदकिस्मत, बदमिजाज इत्यादि। अंग्रेजी के उपसर्ग। हिंदी, संस्कृत और उर्दू के अलावा अंग्रेजी के उपसर्ग भी हिंदी में प्रयुक्त होते हैं। कुछ महत्वपूर्ण अंग्रेजी उपसर्ग और उनसे बनने वाले शब्द निम्नलिखित हैं। पहला है सब, जिसका अर्थ होता है अधीन या नीचे। आइए इससे बने हुए शब्दों को देते देखते हैं। सब जज, सब कमेटी, सब इंस्पेक्टर आदि। दूसरा शब्द है डिप्टी, जिसका अर्थ है सहायक। डिप्टी कलेक्टर, डिप्टी रजिस्ट्रार या डिप्टी मिनिस्टर इत्यादि। अगला उपसर्ग है वाइस, जिसका अर्थ होता है सहायक। Viceroy, vice chancellor, vice president आदि। अगला है जनरल, जिसका अर्थ होता है प्रधान। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। जनरल मैनेजर, जनरल सेक्रेटरी आदि। पांचवा उपसर्ग है चीफ, जिसका अर्थ होता है प्रमुख। आइए इससे बने हुए शब्दों को देखते हैं। Chief minister, chief engineer, chief secretary आदि। दो उपसर्गों से निर्मित शब्द। कभी-कभी दो या तीन उपसर्ग एक साथ ही एक शब्द के पहले ही लगा दिए जाते हैं, जैसे निर धन आ धन करण, तो क्या बन रहा है? निराकरण। निर एक उपसर्ग है, आ भी उपसर्ग है और करण एक शब्द है जिसके आगे लग करके क्या बन रहा है? निराकरण। इसी तरह से सु धन सम धन कृत, तो सुसंस्कृत।
इसी तरह से तीसरा शब्द दिया है अन धन आ धन हार। आपको बताया गया है कि अन एक उपसर्ग है, आ भी एक उपसर्ग है और हार एक शब्द है। तीनों को मिलने पे क्या हो रहा है? अनाहार। अगला है अ धन सु धन रक्षित, मिलकर क्या बना है? असुरक्षित। नंबर पाँच है सु धन सम धन गठित, सुसंगठित। छठवां है अति धन आ धन चार, अत्याचार। सातवें नंबर पर है वी धन आ धन करण, व्याकरण। आठवां है प्रति धन उप धन कार, प्रत्युपकार। नौवां है अन धन हा आ धन हार, तो अनाहार। दसवें पर है अन्न धन आ धन शक्ति, तो अनाशक्ति। ग्यारहवां है अन सम धन आ धन लोचन, समालोचन। बारहवां है अधन नी धन यंत्रित, अनियंत्रित। तेरहवां है अ धन प्रति धन अक्ष, तो अप्रत्यक्ष। बच्चों, इस पाठ से हमने क्या क्या सीखा, आइए संक्षिप्त में जान लेते हैं। उपसर्ग वे शब्दांश है जो शब्द के प्रारंभ में लगकर नया शब्द बनाते हैं। उपसर्ग भी अर्थवान इकाई है, पर शब्द की तरह स्वतंत्र रूप में प्रयुक्त नहीं हो सकते। बच्चों, पाठ से संबंधित अभ्यास प्रश्नों को आप स्वयं हल करेंगे तथा निबंध लेखन स्वतंत्रता दिवस आप अपने उत्तर पुस्तिका में करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।